हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से आपका स्वागत है महकता ज़ायका में। winterseason चल रहा है तो ऐसे में थ्रॉट इन्फेक्शन, जुकाम, बुखार बहुत ही आम बात है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, गर्मा गर्म सूप बनाकर पीते हैं। सूप तो आपने बहुत तरह के पियेंगे, पर मैं आज आपके लिए देशी सूप लेकर आई हूँ, गुड़ राब। जी हाँ, राजस्थानी गुड़ राब की रेसिपी लेकर आई हूँ। उसके लिए टू टीस्पून के आसपास हमने घी लिया है। उसमें दो से तीन टीस्पून मैंने आटा लिया है। उसे हम अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ आट घी हमें बहुत कम डालना है, ऐसा नहीं कि जितना हलवे में डले उतना घी आप डाल दो तो आप जो रेमेडी बना रहे हैं वो आपकी बनेगी नहीं। तो कम घी में हमको आटे को बहुत अच्छे से सेक लेना है। आटे की सिकाई कैसी करनी है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक सिकाई करनी है। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सिकाई हो चुकी है हमारे आटे की। ये बिल्कुल कम आंच पे सेका है। और यह वन फोर्थ टी स्पून लिया है मैंने सौंठ का पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। जी हाँ, ड्राई जिंजर पाउडर डालने से आपका गला एकदम खुल जाएगा। फिर यहाँ हम ले रहे हैं गुड़। गुड़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने दो से ढाई चम्मच के आसपास ही लिया है। जितना आटा हम लेंगे उतना ही हमें गुड़ चाहिए। अब इसका एक ग्लास पानी डाल के इसे बॉईल कर लिया है। अब बॉईल आने के बाद में हमें इसे छान लेना है। छानने से क्या होगा, इसका जो भी वेस्ट पार्टिकल होगा वो निकल जाएगा, कोई भी कचरा होगा वो भी निकल जाएगा। फिर इसे हमें उस आटे में डालना है, बिल्कुल धीरे धीरे करके डालना है, नहीं तो लम्स आ जाएंगे। और गुड़ अगर आप चाहें तो ऑर्गेनिक ही यूज़ करें। यहाँ मैंने ऑर्गेनिक गुड़ का इस्तेमाल किया है। आप भी अगर आपके यहाँ अवेलेबल हो, नहीं तो कोई भी आप गुड़ ले सकते हैं। फिर हम इसे आटे में मिला लेंगे और इसे पतला कर लेंगे। ये इसके सारे लम्स हमने निकाल लिए हैं। अब हम बाकी का बचा हुआ जो हमारा गुड़ का पानी है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। हमारे राजस्थान में इसे देशी गुड़ राब कहा जाता है। ये देशी सूप है। आपके यहाँ का क्या बोलते हैं इसको, मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मेंशन करके बताना कि आपके यहाँ इसे क्या बोला जाता है। इसे अच्छे से लम्प फ्री होने तक अच्छे से हिलाते रहना है। कम आंच पे ही मैंने एक बार इसको किया है। और ये जो गुड़ का पानी है जो हम आटे में डालेंगे वो गर्म होना चाहिए। अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है।
और भी अगर पानी की ज़रूरत होगी तो हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, लेकिन पानी गर्म ही आप इसमें ऐड कीजिएगा। ये बॉईल होने के बाद में गाढ़ा हो जाएगा तो इसे बिल्कुल पतला ही हमें बनाना है, सूप जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए। यहाँ थोड़ा गाढ़ा हो गया तो मैंने इसमें गर्म पानी ऐड कर दिया है, ये देख लीजिए। अच्छे से इसे गरम कर लेंगे हम। दो से तीन उबाले आने तक हमको इसको गरम करना है। जब तक बॉईल आता है तब तक इसको लगातार हिलाते रहना है। गुड़ वैसे भी विंटर्स में खाना चाहिए, इसमें फुल ऑन आयरन होता है और जो सौंठ हमने डाली है उससे भी बहुत फ़ायदा करेगा। गुड़ भी गर्म होता है और सौंठ भी गर्म होती है। सौंठ पाउडर अगर नहीं अवेलेबल है तो बहुत सारे लोग इसमें ड्राई जिंजर जो होती है उसको भी घिस कर डाल देते हैं। ये हमने कर लिया है, अच्छे से हिला लिया है, बॉईल आने लगा है। एक से दो उबाले आएँगे तब तक इसे रेगुलर आप हिलाते ही रहें, हिलाते ही रहें, नहीं तो वो तले में चिपक जाएगा और आपकी गुड़ राब बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो लीजिए, बॉईल आ गए हैं, दो तीन बॉईल के आसपास इसमें आ गए हैं। अब हम इसको अच्छे से ढककर कुछ मिनट के लिए पका लेंगे। आँच बिल्कुल सिम पे ही रखना है, सिम आँच पे इसको पकाना है। ये जो इसके झाग आ गए हैं ये हट जाएंगे, तब तक हमें इसे पकाना है। चलिए, ये तैयार हो गई है हमारी गुड़ राब। अब इसे ढककर पका लीजिए कुछ देर के लिए। इसको पीने से आपको विंटर्स में बहुत आराम मिलेगा। इसे आप चाहें तो रोटी के साथ भी बहुत सारे लोग सर्व करते हैं, पर इसको एक बार अगर जब आपको जुकाम हो रहा है रात में इसे पी के आप रजाई ओढ़ कर सो जाइएगा, उसके बाद आपका जुकाम छू मंतर हो जाएगा। लीजिए, ये तैयार है हमारा गुड़ राब बनकर तैयार है। इसे हम सर्व कर देते हैं। ये बिल्कुल पतला ही होना चाहिए, इसकी कंसिस्टेंसी एकदम से सूप जैसी ही चाहिए हमें। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस winterseason में ज़रूर से ट्राई कर सकें। और अगर आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मेंशन करके बताइएगा। और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी सारी अपकमिंग वीडियोस आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।